हलो दोस्तों मैं दिनेस आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तों आज फिर से अपने एक पैनी स्टोक की बात करने वाले हैं जिसका मार्केट के जो है वो 500 करोड से कम है तो चलिए बिना देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं जि हाँ दोस्तों आज अपने बात करने वाले हैं उर्जा ग्लोबल जो की 10 रुपए 45 पैसे इतने रुपए का स्टोक है और आज ही के दिन इसका रिजल्ट आया और रिजल्ट इतना जोरदार है कि अब ये स्टोक जो है वो नहीं रूपने वाला चलिए अब इसके रिजल्ट को देखते हैं पहले उसके बाद अपने इस चार्ट पर आते हैं तो यहां इसके अंदर अभी अपडेट हुआ नहीं है तो अपने BSC की साइट पर उर्जा ग्लोबल का जो आपको मैंने तरीका बताया हुआ है किस तरह से आप रिजल्ट देख सकते हैं तो यहां रिजल्ट को जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे तो इसके अंदर आपको कंसोलिडेट रिजल्ट देखना है अब यहां रिजल्ट को आप देखे कैसे एनलेसिस करेंगे तो यहां मैं आपको बताता हूँ नेट प्रोफिट यह जो लाइन आपको दिखाई दे रही है नेट प्रोफिट जो है यहाँ 9 करोड का था कब 31 मार्च 2023 को और 30 जून 2022 को यह 22 करोड का था अभी कितना है 54 करोड का डबल हो गया और श्टोक कहां पर है अच्छा चलिए यहाँ आपने देखिए कंपेरिजन करते हैं मार्च 2023 में यह 9 करोड का था क्या इसके अंदर यह देखिए पुर्जा ग्लोबल का यह रहा मार्च 2023 को यह 9 ठीक है यहाँ यदि आप इसके अंदर देखेंगे तो यह देखिए लाख रुपीज इन लैक तो यहाँ यह 9 लाख का प्रोफिट है यह 22 लाख का है और यह 54 लाख का और यहाँ पर यह आपको 100 कर रहा है मिलियन में ठीक है तो यहाँ थोड़े टाइम बाद आपको जून कॉर्टर का जून 2023 में जो रिजल्ट है वो 54 फोर अपडेट हो जाएगा तो काफी अच्छा रिजल्ट लगा और इसके अकोडिंग श्टोक जो है कल की तारीक में गेप अप ओपन होगा तो यहाँ आपको एक बाइंग अपरचिनिटी देखनी है इसके अंदर क्योंकि 10 रुपे का श्टोक है अप 100 कॉंटिटी जितनी आपकी कैपेसिटी है उसके अकोडिंग आप इसमें एंट्री कर सकते हैं काफी टाइम से देखिए वीकली चार्ट में भी ये क्या है कितने टाइम से कितने वीक से इस रेंज में है क्योंकि इसको अभी नीचे नहीं जाना देखिए अपने इसमें फिगोनाची लेवल भी लगा के देख लेते हैं तो यहां से श्टोक ने अपसाइट दिखाई और यहां तक यह उपर गया अब श्टोक को यदि अपने डेली चार्ट में देखें तो यह देखिए श्टोक जो है 0.6 के नीचे नहीं आ रहा 50% के नीचे तो वीक होना स्टार्ट होता है लेकिन यदि इसकी क्लोजिंग 0.6 के नीचे हो जाती तो यह बीरी स्ट्रेंड में चला जाता लेकिन नहीं हुई क्यों क्योंकि इसको उमीद थी कि यह अच्छा रिजल्ट देने वाला है तो यहाँ पर काफी टाइम से यह क्या है वेट कर रहा था रिजल्ट का और अभी रिजल्ट जो है पोजिटिव आया है तो श्टोक के अंदर मूवमेंट आना भी कन्फर्म हो गया है तो यह देखें 0.6 का लेवल यह है इसको अब यहाँ यह देए यहाँ से यह इस केंडल यह ग्रीन केंडल है इसी लेवल को टच करके उपर चले गई अब यह कल की तारीक में इसके अंदर अपर सर्किट जो है वो लगबग 12 रुपए के आसपास है क्योंकि 10 रुपए का स्टोक है 20 परसेंट यह दी आप देखेंगे तो यहाँ 12 रुपए 50 पैसे के आसपास यह खुलने वाला है तो यहीं आपको ओर कहां लगाना है क्योंकि अपर सर्किट यह दी लगता है तो उसके अंदर आप बाइंग कहां करेंगे आपको बाइंग जो है 9 बचकर 5 मिनट पर आपको ओपनिंग से पहले ही प्री मार्केट ओडर लगाना है जो अपर सर्किट है उसी पर लगा दीजिएगा मार्केट कहीं पर भी ओपन हो आपको यह स्टोक जो है वो अलोट हो जाएगा आपको मिल जाएगा तो आपको यह स्टोक कैसा लगता है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो यह दिए अच्छा लगा तो लाइक और शेर करना मत बूलेगा मिलते हैं इसी तरह के एक और एजुकेशनल वीडियो के साथ